दोस्तों, भारतीय लोगों के बीच टमाटर को लोकप्रिय होने में करीब 200 साल लगे और 19वीं सदी के आखिर तक टमाटर का प्रयोग भारतीय रसोई में भी आम हो गया और व्यापक तौर पर इसकी खेती भी शुरू हुई। लेकिन आज भी दक्षिण भारत और उत्तर पूर्व के कुछ इलाकों में टमाटर का प्रयोग इतना आम नहीं है जितना कि देश के अन्य इलाकों में है। देश में टमाटर के दाम आसमान छू रहे हैं। आलम यह है कि बहुत सी रसोइयों में हर सब्जी का चहेता टमाटर अब आना ही बंद हो गया है। टमाटर के दामों को लेकर हमारी चिंता से ये उत्सुकता पैदा होती है कि आखिर कब ये टमाटर हमारी रसोई का इतना अभिन्न अंग बन गया। दरअसल टमाटर उगता था दक्षिण अमेरिका के पश्चिम में स्थित एंडीज पर्वत श्रृंखला में। वहाँ के जंगलों में यह पाया जाता था। धीरे धीरे स्थानीय लोगों ने इसका प्रयोग और इसकी खेती शुरू कर दी। स्थानीय भाषा में इसे टोमाटल कहा जाता था। ये स्थानीय लोग टमाटर की फसल को मैक्सिको जाकर बेचने लगे, जहां लोगों ने इसे चखा और फिर इसे अपनी रसोई में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। दोस्तों, यह बात उस वक्त की है जब यूरोपीय साम्राज्यवाद की शुरुआत नहीं हुई थी, जब यूरोपीय देशों ने दुनिया की खोज शुरू की और नई नई जगहों में अपना साम्राज्य फैलाना शुरू किया तो करीब सोलहवीं सदी में स्पेनिश लोग मैक्सिको आए और यहाँ से टमाटर के बीज अपने देश ले गए। 1500 के मध्य में टमाटर पहुंचा इटली और वहां की रसोई को भी लुभाने लगा। आइए अब जान लेते हैं टमाटर को लव एप्पल क्यों कहा जाता है। आने वाले समय में टमाटर लगभग सारे यूरोप में उगाया जाने लगा, लेकिन इसका उपयोग भोजन की वनस्पति एक सजावटी पौधे की तरह ज़्यादा किया जाता था। छोटे-छोटे पौधों से लटकते लाल लाल फल एक बगीचे के किनारे पर सजे बहुत सुंदर लगते थे, इसलिए फ्रांस में इसे पैमेडामूर यानी लव एप्पल का नाम दिया गया। इसे वुल्फ पीच और गोल्ड एप्पल भी कहा जाता था। दोस्तों, आइए अब जान लेते हैं कि टमाटर को क्यों माना जाता था जहरीला फल। कुछ जगहों में इसे जहरीला फल माना जाता था, इसलिए इसे पॉइजन एप्पल नाम दिया गया। इस नाम में निस्संदेह कुछ सच्चाई भी है। दरअसल टमाटर के पत्तों, टहनी और जड़ों में न्यूरोटॉक्सिन जहर पाया जाता है, इसीलिए इन्हें नहीं खाया जाना चाहिए। टमाटर जहरीला होता है, यह मान्यता एक घटना की वजह से बनी जब यूरोप में कुछ अमीर घरानों के सदस्यों की मौत हो गई और ये पाया गया कि उनके भोजन में टमाटर था। लेकिन दरअसल ये हादसा इसलिए हुआ क्योंकि टमाटर से बने व्यंजनों को कांसे के बर्तनों में रखा गया था। चूँकि टमाटर में एसिडिटी की मात्रा अधिक होती है, इसलिए बर्तनों में स्थित सीसा व्यंजनों में घुल गया और इसी कारण लोगों की मौत हुई। इसमें टमाटर का इतना दोष नहीं था जितना कि कांसे के बर्तनों का था। आइए जानते हैं टमाटर एक फल है या सब्जी, ये फैसला कैसे हुआ था।
आज दुनिया के सभी प्रमुख देशों में टमाटर का उत्पादन होता है और टमाटर एक सब्जी के तौर पर बेहद लोकप्रिय है। लेकिन ज़रा ठहरिए, टमाटर और सब्जी? अरे नहीं, वनस्पतिक तौर पर टमाटर तो एक फल है, लेकिन चूंकि इसमें शुगर की मात्रा अन्य फलों से काफ़ी कम होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल एक सब्जी के तौर पर होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं टमाटर फल है या सब्जी, इस पर अमेरिका में बाकायदा एक कानूनी मुकदमा लड़ा गया। अठारह में अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि टमाटर को एक सब्जी ही माना जाए। आज दुनिया की इस प्रिय सब्जी की करीब दस हज़ार से अधिक किस्में पाई जाती हैं। टमाटर भारत के अलावा जापान, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया से भी महंगा बिक रहा है। भारत में तो हीट वेव और कहीं बाढ़ के प्रकोप के कारण इसकी कीमतें 400 प्रतिशत तक बढ़ गई हैं। इस बात से हमें अब एहसास हो जाना चाहिए कि क्लाइमेट चेंज, प्रदूषण और किसानों से जुड़े मुद्दे आम जीवन को किस तरह प्रभावित कर सकते हैं। अब तो बस उम्मीद ही की जा सकती है कि हर घर का प्यारा टमाटर जल्द ही वापस हमारी रसोई में ग्रांड एंट्री करेगा। इसी तरह की और भी जानकारियाँ पाने के लिए आप हमारे चैनल टिप्स एंड लाइफ को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।